National income lesson number 14 जो हम लोग करने वाले हैं 2022 का, ये तो वीडियो 2022 के लिए है, लेकिन अगर आप 23-24 में भी देख रहे हैं यूट्यूब में तो आपको बेनिफिट इसमें होगा। कैसे होगा? क्योंकि इस वीडियो में हम लोग डिस्कस क्या करेंगे इसके स्टडी मटेरियल के बारे में कि आपको इस चैप्टर में लॉन्ग आंसर क्वेश्चन जो आता है, इस चैप्टर में क्या आता है आपका West Bengal Council of Higher Secondary Education के लिए लॉन्ग आंसर क्वेश्चन आता है आपका। देखेंगे लॉन्ग आंसर क्वेश्चन, एक क्वेश्चन आता है पांच नंबर के लिए, पांच नंबर के लिए हमको एग्जाम के लिए पढ़ना है। तो कैसे तैयारी करेंगे हम लोग? वो जो पांच क्वेश्चन जो तैयारी करेंगे उसका एक आधार है आपका स्टडी मटेरियल, जो आपको पढ़ना बहुत जरूरी है, तभी वो आप जो क्वेश्चन है समझ पाएंगे। तो आज ये वाला वीडियो कर लेते हैं, ठीक है। और ये देखिए लंबा चौड़ा आपके किताब में तो बहुत लंबा चौड़ा दिया हुआ है, बहुत कुछ दिया हुआ है, लेकिन उस पर नहीं जाएंगे हम लोग, एकदम थोरोली उसको नहीं पढ़ रहे हैं। जो क्वेश्चन के लिए आपको इंपॉर्टेंट है मैं सिर्फ उतना ही आपको बता के और फिर हम लोग क्वेश्चन आंसर पे चले जाएंगे। क्वेश्चन आंसर करेंगे तो वही आपका सिलेबस क्या होता है, कंप्लीट हो जाता है। ये आपका पहला वीडियो है किसके लिए, लेसन नंबर 14 के लिए, जिसमें हम लोग चैप्टर का नाम भी देख लेते हैं हम लोग, national income and related aggregate circular flow of income, प्यार से इसको बोलेंगे हम लोग नेशनल इनकम शॉर्टली। अब आ जाते हैं अपने टॉपिक पे कि आज इस क्लास में हम लोग क्या करेंगे। इस क्लास में हम लोग करेंगे सिलेबस। पहला क्या करेंगे हम लोग, सिलेबस, थोड़ा सिलेबस के बारे में जान लेंगे कि काउंसिल ने हमें क्या क्या पढ़ने के लिए कहा है। फिर हम देखेंगे कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन क्यों जरूरी है, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से हमें यह मालूम चलेगा कि पिछला जो पैटर्न है एग्जाम में आने का, अगला जो हम तैयारी करेंगे वो हम किस तरीके से करेंगे। अगर आपको दुश्मन को हराना है तो उसकी कमजोरी को जानना पड़ेगा। कमजोरी है आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का पैटर्न किस तरीके से आता है, क्या उससे बाहर क्वेश्चन पूछ सकता है, उसके व्यवहार को समझेंगे और फिर हम समझेंगे कि एग्जाम में कैसे क्वेश्चन आता है और पढ़ते हैं। समझ में नहीं आया तो मैं तो हूं ना। फिर उसके बाद में आते हैं तीसरा नंबर आपका, सभी कोई ना सजेशन के पीछे भागते हैं, सर सजेशन दीजिए, सजेशन दीजिए, सजेशन दीजिए। अच्छा ये बताइए, अगर मैं सजेशन देता हूं, मैं क्या अंतर्यामी हूं कि मैं आपको सजेशन बोल दूं कि हाँ यही पढ़िए आ जाएगा? नहीं, मैं भी तो क्वेश्चन पैटर्न देख के ही आपको बताता हूं कि हाँ ये इंपॉर्टेंट है, आप पढ़ लीजिए। वो आप भी कर सकते हो अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को पूरे अच्छे से देख लो। हम लोग देखेंगे अभी थोड़ी देर में। उसके बाद उसी के आधार पर देखिएगा कि मैंने यहाँ पर एलएक्यू के एलएक्यू जो क्वेश्चन बनाया है 2022 के लिए पांच क्वेश्चन बनाया है, एक, दो, तीन, चार और पांच, ठीक है। तो ये पांच क्वेश्चन जो है, ये आवाज ना <clears throat> रोड के सामने घर होने का यही प्रॉब्लम होता है। तो देखिए ये पांच क्वेश्चन जो है, पांच वीडियो इसके बाद आएंगे 2022 के लिए, ठीक है। और ये आपको मिलेगा कहाँ, यूट्यूब में तो अवेलेबल नहीं होगा क्योंकि यूट्यूब में मैंने बहुत सारे वीडियो दे दिए हैं यहाँ पे। तो फिर ये वीडियो जो सारा का सारा है, ये पांचों का आपको एप्लीकेशन में मिलेगा। एप्लीकेशन में किस तरीके से मिलेगा और नोट्स कैसे मिलेगा मैं आपको इसी वीडियो में थोड़ी देर बाद में बताऊंगा।
अपना एडवर्टीजमेंट भी करना बहुत जरूरी है, नहीं तो पैसा बहुत लेता है बाहर वाले, ठीक है। तो चलिए, और हाँ थोड़ा आप लोग से रिक्वेस्ट भी है कि अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है, मैं मतलब अगर आपका कोई दोस्त होता है, अगर लगता है आपको कि हाँ मुझे शेयर करने से आपको फायदा हो, मतलब मेरे लिए भी अच्छा होगा, ठीक है, और उसके लिए भी अच्छा होगा, तो आप शेयर जरूर कीजिएगा, क्योंकि मैं एडवर्टीजमेंट करने तो नहीं जाऊंगा, पैसा उतना खर्चा मैं नहीं करूंगा, पैसा खर्चूंगा तो आप ही से मुझे निकालना पड़ेगा पैसा, तो मैं उतना हाईफाई नहीं करने वाला हूं। आपको अच्छा लगता है तो प्लीज किसी के साथ शेयर कर दीजिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग कौन सा टॉपिक पढ़ेंगे, सिलेबस। हम्म सिलेबस में देखिए आपका ये जो सिलेबस बटा हुआ है पांच भागों में बटा हुआ है आपका, एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर और पांच नंबर। सभी के अंत में देखेंगे कुछ साल का मतलब लिखा हुआ है, सोलह, अठारह, उन्नीस लिखा हुआ है। ये क्यों लिखा हुआ है? ये ये साल में इस टॉपिक से क्वेश्चन आया है। कहां क्वेश्चन आया है? प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में, तो वहां भी देख लेते हैं हम लोग। इसमें ज्यादा समय नहीं लगाएंगे, नहीं तो आप लोग बोर हो जाओगे। सीधे हम लोग पॉइंट पे आएंगे इसके बाद कहां पे, जहां हम लोग को पढ़ाई करनी है, ठीक है। तो 2015 में देखिए क्वेश्चन क्या आया है, शॉर्टली डिस्कस करेंगे। हाँ, आप क्वेश्चन पढ़ोगे तो जो मैं कह रहा हूं वो आराम से आप समझ जाओगे मैं किसके बारे में कह रहा हूं। तो देखिए 15 में जो क्वेश्चन आया है वैल्यू एडेड मेथड के बारे में आया है कि measuring of national income, national income जो है वैल्यू एडेड मेथड के सहारे कैसे निकाला जाता है। क्या सेम क्वेश्चन कहीं आया है? बिल्कुल आया है। कहां पे देखिए, वहां आया है आपका 17 में। देखिए वैल्यू एडेड मेथड आया है किसमें, मेजरिंग ऑफ National Income, यानी कि रिपीट होता है क्वेश्चन। उसके बाद देखिए 15 का और में क्या क्वेश्चन आया है, concept of circular flow of income, circular flow of income बताना है। क्या ये रिपीट हुआ है? बिल्कुल रिपीट हुआ है। कहां पे? 18 का पहला क्वेश्चन हुआ है रिपीट, तो ये आप देख सकते हैं रिपीट हो रहा है क्वेश्चन। 16 में देखिए कि National Income आया है आपको, National Income मेथड के अनुसार आया है, मतलब उसका वही है। ये जब क्वेश्चन हम पढ़ेंगे ना तो मैं अच्छे से बता दूंगा, नहीं तो ये अगर इसके बारे में डिस्कस करने लग गया तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, और आप वीडियो लंबा देखोगे सर बहुत लंबा टाइम हो रहा है तो काट के निकल जाओगे। ऐसा नहीं करना है, कम से कम 40 मिनट तो वीडियो होना चाहिए ना, लेकिन आजकल देख रहा हूं कि 40 मिनट भी कोई देखना नहीं चाहता है। शॉर्टली हम समझाएंगे, ठीक है। किसी किसी का थंबनेल होता है पांच मिनट में समझिए, अरे भैया पांच मिनट में नहीं समझा जाता है, ठीक है। आपको कॉन्सेप्ट को समझना है तो थोड़ा लंबा चौड़ा जाना ही पड़ता है। मैं शॉर्टली कितना भी कोशिश करता हूं फिर भी शॉर्टली नहीं बन पाता है, ठीक है। चलिए अठा सोलह का क्वेश्चन आया है आपका, difficulties of measuring of national income, national income को निकालने का डिफिकल्टी क्या है, क्या क्या प्रॉब्लम होता है हमें निकालने में। तो वो देखिए 16 का क्वेश्चन कहाँ आया है आपको, 18 में आया है। आप देखिए various problem measuring of national income यानी रिपीट हुआ है। तो सारे रिपीटेशन को ध्यान में रखते हुए जो जो क्वेश्चन आए हैं उसके आधार पे हम पांच क्वेश्चन आपको दिए हैं यहां पर। अगर आप खुद भी देखोगे ना तो समझ जाओगे सर आपने जो क्वेश्चन दिया है इनफ दिया है, बहुत दिया है, उतना ही पढ़ने से हमारा हो जाएगा, ठीक है। बस आंख मूंद के विश्वास मत करना कि सर जो दे दिए हैं पढ़ लेना है। मैं भी जो दे रहा हूं वो आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के आधार पे ही दे रहा हूं। मैं कोई अंतर्यामी नहीं हूं कि मुझे सपना आया है कि मैं एग्जाम में क्या आने वाला है क्वेश्चन मैं दे रहा हूं, ऐसा नहीं है। कोई भी सजेशन होता है तो इसी आधार पर बनता है। तो ये हो गया हम लोग को क्या पांच क्वेश्चन पढ़ने हैं 2022 के लिए। अगर आप लोग थोड़ा सा सजेशन वाला में जाते हैं तो सजेशन ही समझ लीजिए इसको, ठीक है। एक नंबर क्वेश्चन क्या होगा, वैल्यू एडेड मेथड पढ़ेंगे हम लोग। पहला नंबर क्वेश्चन पढ़ेंगे वैल्यू एडेड मेथड, दूसरा पढ़ेंगे इनकम सेंसस यानी कि इनकम मेथड, तीसरा एक्सपेंडिचर मेथड, चौथा concept of circular flow of income और पांचवा difficulties of measuring measuring of national income. ये 2022 के लिए है, भूल मत करना। तेईस वाले, तेईस वाली जो है या वीडियो देख रहे हैं आप तेईस या चौबीस के लिए पढ़ रहे हैं तो ये क्वेश्चन बदलेगा, मतलब चौबीस में अलग क्वेश्चन आएगा, तेईस में अलग क्वेश्चन आएगा। तो उसके लिए आपको एप्लीकेशन में आना है जहां मैं पढ़ा रहा हूं, थोड़े पैसे ले रहा हूं, क्यों? क्योंकि मुझे भी अपना घर चलाना है। तो आ, और ये प्लेटफॉर्म पे इतना सब कुछ बहुत खर्चा होता है, ठीक है। तो जो पैसे मैं चार्ज कर रहा हूँ बहुत ही कम है, चार सौ रुपया साल भर का, साल भर आप पढ़ाई करोगे चार सौ रुपये में, ठीक है। तो चलिए हम लोग, बहुत प्रचार हो गया, बहुत एडवर्टाइजमेंट हो गया अपना, फिर आएंगे तो बताएंगे हम, अपना छोड़ेंगे थोड़ी। चलिए अब आते हैं अपने मेन टॉपिक पे, जो हम लोग को क्या करना है, इसका सिलेबस को हम लोग को स्टडी मटेरियल को पढ़ना है सही तरीके से। चलिए पहला हम इसके बारे में जो पढ़ेंगे National Income में, वो आपका होगा टॉपिक के हिसाब से डोमेस्टिक टेरिटरी। डोमेस्टिक का मतलब घरेलू, घरेलू और टेरिटरी का मतलब क्षेत्र, घरेलू क्षेत्र, ठीक है। अच्छा, घरेलू क्षेत्र कहने से आप क्या समझोगे? अगर हम घरेलू क्षेत्र कहते हैं, घरेलू का मतलब तो हमारा इंडिया अगर घर है, हमारा इंडिया अगर हमारा घर है तो घर में हम लोग क्या क्या कर रहे हैं वो देखिए। चलिए, ये हमारा इंडिया है, ये हमारा इंडिया है, इसके अंदर में कोई व्यक्ति अगर क्या हो रहा है, कुछ भी इकोनॉमिक में पार्ट ले रहा है तो डोमेस्टिक टेरिटरी हमारा हो जाता है। अब इसमें एक्सेप्शनल क्या है, मैंने क्यों कहा ये एक्सेप्शनल, एक बात का है, क्या बाहर का, जैसे मान लीजिए कि अमेरिका का, अमेरिका से हमारी दोस्ती है तो उसका एक एम्बेसी हमारे यहाँ क्या करता है, काम करता है। एम्बेसी का मतलब जो आ, उसका कुछ एक ऑफिस हमारे यहाँ पे भी है, ठीक है। तो इंडिया में वो ऑफिस है, तो वो हमारा क्या डोमेस्टिक टेरिटरी में आएगा? नहीं आएगा, क्योंकि वो ऑफिस किसका है, दूसरे देश का है। तो बस इतना ही समझना था कि जो दूसरे हमारा डोमेस्टिक टेरिटरी करने का मतलब है कि पॉलिटिकल फ्रंटियर, मतलब राजनीतिक रूप से हम लोग के पास में कौन कौन सा क्षेत्र है जहां से हमारा पैसा इनकम के रूप में आ सकता है, कहां नहीं आ सकता है। जो दूसरे देश का यहाँ पे जमीन खरीद के रख, जमीन खरीद के नहीं, जहां ऑफिस बनाया हुआ है या उसका प्रॉपर्टी वहां पे है, उससे हमारा उसको नहीं कहेंगे डोमेस्टिक टेरिटरी। चलिए समझ में आया। इस इसका और भी बहुत जगह आएगा, उसको हम लोग बाद में देखेंगे। तो पहले हम लोग आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। ये भी क्या हो गया, हम्म चलिए नेक्स्ट आते हैं हम लोग। आ, दो नंबर जो है आपका वो क्या है, दो नंबर है आपका नॉर्मल रेसिडेंस। नॉर्मल रेसिडेंस क्या होता है, ठीक है, आप जानते हो रेसिडेंस का मतलब निवासी, नॉर्मल का मतलब साधारण निवासी। तो साधारण निवासी कौन होगा, जो हमारे देश में रह रहा है, हम तो अपने देश में रह रहे हैं, हमारा जन्म यहाँ हुआ है, हम अपने देश में रह रहे हैं, ठीक है। पर एक साल से ज्यादा अगर कोई बाहरी देश वाला भी आके यहाँ रहता है और इकोनॉमिक में भाग लेता है, मतलब सामान को खरीदता है और क्या करता है, हर कोई व्यक्ति जो यहाँ पे रहता है दुनिया में, मतलब किसी भी देश में रहता है, तो कहीं ना कहीं खर्चा करता है, कहीं ना कहीं इनकम करता है। मोर देन वन ईयर अगर एक साल से ज्यादा वहां कहीं टिक गया तो वो क्या कहलाएगा, हमारा नॉर्मल रेसिडेंस कहलाएगा। क्लियर हुआ? तीसरा जो है आपका सिटीजनशिप। सिटीजन कौन होता है? दो तरीके से सिटीजनशिप मिलती है। पहला तो हो गया बाय बर्थ, हम जन्म लिए हम इंडियन बन गए, ठीक है। बाद में अठारह साल के बाद हमारा वोटर कार्ड आ जाता है, वो अलग बात है। इसके बाद सम लीगल प्रोसीजर भी होता है। क्या होता है कि अगर कोई बाहरी देश का हमारे यहाँ पे आके रहना चाहता है तो यहाँ का कुछ कानूनी रूप से वो क्या कर सकता है, यहाँ का नागरिक बन सकता है। हम भी दूसरे देश में जाके वहां का नागरिक बन सकते हैं, ठीक है। जैसे अक्षय कुमार कहाँ का नागरिक है, कमेंट करके बताइएगा, इंडिया का है कि बाहर का है। चलिए नेक्स्ट आते हैं हम लोग कि फैक्टर इनकम और ट्रांसफर इनकम एक साथ समझिए, ठीक है। फैक्टर इनकम क्या होता है और ट्रांसफर इनकम क्या होता है, ये सब जो मैं टर्म बोल रहा हूं ना, ये आपको लॉन्ग आंसर क्वेश्चन जब पढ़ेंगे ना उसमें ये सब बहुत पूछ मतलब आता है, तो फिर आप समझोगे नहीं कि हाँ सर फैक्टर इनकम क्या है। सिंपल भाषा में समझ लीजिए, लंबा चौड़ा अगर मतलब क्या बोलते हैं उसको कि आ, अगर हम बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं करना है, एकदम सिंपल रखना है। सिंपल कैसे होगा, देखिए फैक्टर इनकम क्या होता है और ट्रांसफर इनकम क्या होता है, ये दोनों फोटो देखने से आपको बिल्कुल अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। ये आप देखिए एक फोटो और दूसरा जो फोटो है ये वाला है। अब देखिए पहला वाला जो है इसमें देखेंगे कि कुछ मजदूर लोग हैं, वो क्या कर रहे हैं, काम किए हुए हैं, काम करके वो काम का ड्रेस है वो, और सैलरी लेने के लिए क्या हुए आए हुए हैं। यानी इसकी जो कमाई हो रही है वो कैसे कमाई हो रही है, खून पसीने की कमाई, मतलब कि <laughs> बहुत थोड़ा ज्यादा हो जाएगा, लेकिन मेहनत करके कमा रहा है, कुछ प्रोडक्टिव वर्क कर रहा है। प्रोडक्टिव वर्क मतलब कुछ ना कुछ हमारे समाज में कुछ दे रहा है, परिवर्तित कर रहा है, ठीक है। तो ये प्रोडक्टिव वर्क करने से जो पैसा उसके पास आ रहा है वो कहलाता है हमारा फैक्टर इनकम। मैं आपको पढ़ा रहा हूं, मैं प्रोडक्टिव वर्क कर रहा हूं, ठीक है, तो वो क्या होगा, फैक्टर इनकम होगा, ठीक है। दूसरा हो गया, ये भाई साहब ने क्या किया है, एक लॉटरी जीता है, कितना का पढ़ लीजिएगा, ठीक है, दस लाख का, कितना का, कहीं दाएं सकरा, दस लाख का क्या किया उसने, आ, एक लॉटरी जीता है। तो इसने इस लॉटरी जो पैसा उसके पास आया है, अब ये तो कह सकता है कि मैंने कमाया है, क्या सच में कमाया है? नहीं, ये क्या हुआ है, वो मिल गया है उसको, इसमें कोई प्रोडक्टिव वर्क नहीं हुआ है। तो ये जो पैसा हुआ, ये जो कहेगा ये इनकम है, भले ये इनकम बोल दे पर वो National Income नहीं हो सकता है। तो इस इनकम को क्या कहेंगे हम लोग, ट्रांसफर इनकम। क्या कहेंगे, ट्रांसफर इनकम। तो क्लियर हुआ जो मैंने समझाना चाह रहा था कि जो काम से, जो काम प्रोडक्टिव वर्क में होता है वो होता है फैक्टर इनकम। बहुत मेहनत लगता है, दो तरीके से मेहनत करते हैं हम लोग, दिमाग से भी करते हैं और हाथों से करते हैं। उसमें क्या होता है, फैक्टर इनकम मिलता है हमें। और ऐसे ही पैसा आपके पास आ गया, आप बर्थडे मना रहे हो, या शादी में हो, आपके रिश्तेदार आपको पैसे दे रहे हैं तो वो आपका इनकम नहीं कहलाएगा, वो क्या होगा, ट्रांसफर इनकम, वो National Income में नहीं जोड़ा जाएगा, ठीक है, बस यही है। और आपको समझना क्या था कि National Income में किसको जोड़ेंगे हम लोग, किसको जोड़ेंगे, फैक्टर इनकम जोड़ेंगे, ट्रांसफर इनकम नहीं जोड़ेंगे, बिल्कुल सही। नेक्स्ट आते हैं हम लोग final goods and intermediate goods. अच्छा, फाइनल गुड्स और इंटरमीडिएट गुड्स क्या होता है समझिए, ठीक है। पहले मैं आपको बता दूं, समझ जाओगे तो ठीक है, नहीं तो फिर एग्जाम्पल तो है ही, ठीक है। देखिए फाइनल गुड्स क्या होता है और इंटरमीडिएट गुड्स क्या होता है। फाइनल गुड्स वो गुड्स होता है जिसका इस्तेमाल अब उसके बाद नहीं होगा, समझ में आया। दूसरा समझते हैं, इंटरमीडिएट गुड्स वो होता है जिसका इस्तेमाल होना अभी भी बाकी है, समझ में आया। चलो नहीं कोई नहीं, एक और एग्जांपल देते हैं। घर पे आप देखते हैं, आप बाहर से ब्रेड खरीद के लेके आए हो, ब्रेड खरीद के लेके आए हो और लाकर खा गए, तो वो जो ब्रेड क्या कहलाएगा, फाइनल गुड्स। समझ में आया? आपने लाया, उसको किसी चीज में परिवर्तित नहीं किया, तो वो हो गया फाइनल गुड्स। लेकिन अगर वो ब्रेड लाए और घर पे बहुत सारा कुछ है, मतलब आपका खीरा है, प्याज है, ये सब काट वाट के उसमें डाल दिए और उसको क्या बना दिए, बर्गर बना दिए और उसको बेचे, तो बताओ जो आप ब्रेड लेके आए थे वो क्या फाइनल गुड्स था? नहीं, उसको तुम परिवर्तित किए दूसरे में, बर्गर में, तो वो क्या कहलाएगा उस वक्त जो बर्गर तो फाइनल गुड्स है, लेकिन आपका जो ये है ब्रेड जो लेके आए थे वो क्या कहलाएगा आपका, इंटरमीडिएट गुड्स। अब दूसरा एग्जाम्पल हम लोग यहाँ एग्जाम्पल भी देंगे हम, तो वहां से समझ लीजिए। आखिर फोटो रखे क्यों है यहाँ, चलिए final goods and intermediate goods थोड़ा एग्जाम्पल से समझ लीजिए। ये जो पेड़ है, पेड़ काटना नहीं चाहिए, पहला बात तो पेड़ नहीं काटना चाहिए, ये मैं एग्जाम्पल दे रहा हूं, लेकिन पेड़ नहीं काटना चाहिए। अगर इस पेड़ में क्या है, लकड़ी है, लकड़ी अगर मान लीजिए अभी तो ये ऐसे हैं तो ये कोई मतलब क्या इसको फाइनल गुड्स कहेंगे? नहीं कहेंगे। ये क्या कहलाएगा, intermediate goods, not included in GDP. GDP बाद में हम लोग आएंगे, जीडीपी क्या होता है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। तो ये जो है ये हमारा क्या इंटरमीडिएट गुड होगा या फाइनल गुड होगा? फाइनल गुड। हाँ, लकड़ी को अगर घर लाके आप जला रहे हो तो वो फाइनल गुड्स हो जाता है, ठीक है। लेकिन आपने क्या किया, इसको फैक्ट्री में ले आया, फैक्ट्री में इसको कटिंग शटिंग किया, तो कटिंग होने के बाद में क्या वो फाइनल गुड्स बन गया? अभी भी नहीं बना है वो, अभी वो क्या है, वो इंटरमीडिएट, क्योंकि अभी भी उसको बदलना बाकी है। क्या में बदल गया वो, एक टेबल में जो भी है बदल गया है। अब इसके बाद वो कुछ में नहीं बदलेगा, तो वो अब क्या कहलाएगा, फाइनल गुड कहलाएगा। अब क्लियर हुआ? नहीं हुआ तो हो जाना चाहिए, मेरे हिसाब से तो हो जाना चाहिए। चलिए अच्छा, तो फाइनल गुड्स और इंटरमीडिएट गुड्स भी हमने कर लिया। पढ़ेंगे तो वही चीज को मैंने लिखा है, लिख, देख लीजिएगा। ये हिंदी मीडियम में भी है और English मीडियम में भी है। English आपका एप्लीकेशन में, एप्लीकेशन में थोड़ी देर पे आते हैं, थोड़ा सहन कीजिए, थोड़ा सा और वेट कीजिए तो एप्लीकेशन के बारे में बता देंगे उसमें कि कहां पे आपको सब कुछ मिल जाएगा, ठीक है।
चलिए अब आते हैं हम लोग कंजम्पशन गुड। कंजम्पशन गुड और कैपिटल गुड्स। कंजम्पशन गुड किसे कहते हैं, इस नाम से समझ में आता है, जिस गुड्स को हम लोग क्या करते हैं, कंजम्प करते हैं, उसका इस्तेमाल करते हैं, खाने के रूप में हो, पहनने के रूप में हो, देखने के रूप में हो, सभी चीजों में जो इस्तेमाल करते हैं हम लोग, वो कहलाता है हमारा कंजम्पशन गुड। और ज्यादातर वो फाइनल गुड्स ही होता है, ठीक है। हम लोग जिसको यूज कर रहे हैं वो तो फाइनल गुड्स ही होगा, ठीक है। अब क्या है कि कैपिटल गुड्स क्या होता है, कैपिटल गुड्स देखिए वो गुड्स होते हैं जिसका इस्तेमाल हम लोग प्रोडक्टिव वर्क में करते हैं, जैसे कुछ और बनाने में। जैसे मान लीजिए कि आपने कॉफी बनाने के लिए कॉफी का मशीन खरीद के ले आए, तो कॉफी का मशीन क्या करेगा, ज्यादा प्रोडक्ट करेगा, ज्यादा प्रोडक्टिव होगा, वो ज्यादा कॉफी बना सकता है वो, तो मशीन क्या कहलाएगा आपका, कैपिटल गुड्स कहलाएगा, वो कंजम्पशन गुड्स नहीं कहलाएगा। तो एग्जाम्पल भी देख लेते हैं हम लोग कि कौन सा एग्जाम्पल है। इस फोटो में देखिए ध्यान से, ये ट्रैक्टर जो भी कुछ है, ट्रैक्टर हो या जो ट्रैक्टर का भी उदाहरण दे सकते हैं हम लोग, ये फसल को उगाने में या फसल को कटाई छटाई में क्या कर रहा है, काम कर रहा है, तो ये क्या है, कैपिटल गुड्स है जो कि आपका आ, ये प्रोडक्टिव वर्क में काम कर रहा है। कंज्यूमर गुड्स क्या हो गया कि ये कुछ सामान वगैरह हम लोग बन वगैरह क्या करिए, खरीद कर लेकर आए और खा गए, वो क्या हो गया, कंजम्पशन गुड्स हो गया। उसी तरह से कंजम्पशन बहुत तरह का होता है, अलग अलग टाइप का होता है, उतना पे नहीं जाएंगे, जो एग्जाम के जरूरी है वो आपको हमने बता दिया, हो गया। अब आते हैं हम लोग थोड़ा सा बोर्ड वर्क पे। अब बोर्ड वर्क क्यों कहेंगे, आप भी अपना कॉपी अगर पेंसिल लेके खड़े मतलब हो तो बहुत अच्छा होगा, क्योंकि हम लोग जो अभी करने वाले हैं आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाना चाहिए। देखिए अगर समझ में आ गया तो कमेंट कीजिएगा, सर समझ में आ गया है, मुझे भी अच्छा लगेगा कि मैंने जो मेहनत किया वो आप लोगों को काम आया। देखिए दो चीज को समझना है यहाँ पे, दस नंबर आपका है ग्रॉस वैल्यू और ग्यारह नंबर आपका नेट वैल्यू। ग्रॉस वैल्यू और नेट वैल्यू हम लोग जी लिखेंगे और एन, पहला लेटर जी है और दूसरा लेटर क्या है, एन है। इसको समझने से पहले एक कहानी समझ लेते हैं। ये जो व्यक्ति है, चलिए मान लीजिए ये ए है व्यक्ति और ये जो दूसरा व्यक्ति है वो बी है। क्या कर रहा है देखिए, ए ने एक मोबाइल खरीदा है, ये वाला मोबाइल, ठीक है, और ये मोबाइल उसने कितने में खरीदा है, दस हजार रुपया में खरीदा है। आपको भी ममता सरकार ने दस हजार रुपया दिया है, बाईस वाले के लिए दिया है, तेईस वाला पता शायद मिलेगा कि नहीं मिलेगा, कोरोना रहा तो मिलेगा, नहीं तो नहीं मिलेगा। तो आपको दस हजार रुपया मिला है क्या के लिए, मोबाइल खरीदने के लिए। इसने मोबाइल खरीदा और खरीदने के बाद उसका मूड बदल गया। वो बोला कि नहीं, ये मेरा जो दस हजार रुपया जो है, जो मैंने मोबाइल खरीदा है, मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, मैं इसको बेचना चाहता हूँ। अब ये गया किसी के पास बेचने के लिए, तो ये भाई साहब बी वाला है, बोला कि मैं खरीदना चाहता हूं। ऐसा होता भी है। इसने कहा कि मैं दस हजार रुपये में खरीदा हूं, आप ये दस हजार रुपया में ले लो। अब बताइए ये बी आदमी लेगा, दस ही हजार में ले लेगा? अब बताओ, नहीं, वो क्या करेगा, नहीं इसका दस दाम दस हजार कैसे होगा, इसका वैल्यू क्या हो गया, घट गया है। क्यों घट गया है? अब ये बोल रहा है कि मैं इसको कितना में खरीदूंगा, इसको वो आठ हजार में खरीदेगा। कितना में खरीदना चाहता है वो, आठ हजार में। रुकिए आ जाने दीजिए।
हाँ, कितना में खरीदना चाहता है वो? 8000 में खरीदना चाहता है। तो इसने कहा कि अरे मैं दो ही दिन तो हुए हैं, 10,000 ही दे दो। नहीं, आपने दो दिन यूज कर लिया, 8000 में ही होगा। तब बताइए ये जो 8000, आप भी बोलोगे कि नहीं सही कह रहा है, 8000 में ही होना चाहिए, पूरा वही दाम तो नहीं लगाना चाहिए। तो बताइए 10,000 से यह 8000 में क्यों पहुंचा? अब इकोनॉमिक्स में जाते हैं। ये 10,000 जो है उसका कहलाता है ग्रॉस वैल्यू, उस वस्तु का क्या कहलाता है ये ग्रॉस वैल्यू। और ये जो अभी का वास्तविक, जो अभी उसका वैल्यू है वो कहलाता है आपका नेट वैल्यू, इसको कहते हैं नेट वैल्यू। तो बीच में जो 2000 गया उसको क्या कहते हैं? ये जो 2000 जो माइनस हुआ ग्रॉस से जो नेट में गया उसमें क्या हुआ, 2000 आपका क्या हो गया, माइनस हो गया, ठीक है। तो इसको क्या कहेंगे? इसको कहेंगे हम लोग डेप्रिसिएशन। क्या कहेंगे? डेप्रिसिएशन, ठीक। शॉर्ट फॉर्म इसको बोलेंगे डेप। क्या कहेंगे? डेप। क्लियर? आप लोग भी कर रहे हो कि नहीं? करने से बहुत अच्छा होगा। इसका मतलब ग्रॉस वैल्यू जो हमारा होता है वो ज्यादा होता है, नेट वैल्यू हमेशा क्या होता है, कम होता है। ग्रॉस से नेट पे जाएंगे तो डेप्रिसिएशन को माइनस करना पड़ता है और नेट से ग्रॉस में जाएंगे तो डेप्रिसिएशन को प्लस करना पड़ता है। बस वही चीज वहां पर लिखा हुआ है। अब आप देखिए यहां हमने ग्रॉस लिखा, ग्रॉस से जब हम नेट की तरफ आएंगे, ये देखिए नेट की तरफ हम आ रहे हैं, तो माइनस क्या करना पड़ रहा है, डेप। अगर हम नेट से ग्रॉस की तरफ जाएंगे तो हमें क्या करना पड़ेगा, प्लस डेप। ये फॉर्मूला याद रखिएगा, आपको बहुत काम आएगा वो जो आप लॉन्ग आंसर क्वेश्चन करेंगे उसमें। तो यानी ग्रॉस, अगर हम ग्रॉस में हैं, एक बात हमेशा दिमाग में डाल लीजिए, कौन बड़ा होता है, नेट बड़ा है ना ग्रॉस बड़ा है, जी या एन, ग्रॉस बड़ा है या नेट बड़ा है? याद रखिएगा ग्रॉस ज्यादा होता है, नेट कम होता है। तो ज्यादा से कम पे आएंगे तो माइनस करना होगा और कम से ज्यादा पे जाएंगे तो प्लस करना पड़ेगा। एकदम दिमाग में डाल लीजिए। नेक्स्ट आते हैं हम लोग अगला टॉपिक पे। ये देखिए factor income and market price. Factor income क्या है और मार्केट प्राइस क्या है, इसको भी समझ लेते हैं अपने एग्जाम्पल से। देखिए इसमें इकोनॉमिक्स में मजा क्या है ना, एग्जाम्पल बहुत अच्छा अच्छा होता है, ठीक है, और समझाने में बड़ा मजा आता है। देखिए फैक्टर इनकम क्या है और मार्केट प्राइस क्या है। मैं एक पेन बना रहा हूं, ये क्या है आपका पेन है, ये पेन है। चलिए मैं पेन बना रहा हूं तो इसका कॉस्ट लगेगा कुछ, मैं इसको क्या करूंगा, इसको बनाने में खर्चा करूंगा। तो मान लीजिए मैंने खर्चा किया है छह रुपया इसको बनाने में, कितना रुपया खर्चा किया है, छह रुपया, ठीक है। और इसको मैं बेच रहा हूं मार्केट में, आपको मार्केट में बेच रहा हूं, यानी कि प्राइस इसका रखा है मैंने कितना, दस रुपया। मैं बहुत ज्यादा प्राइस रख दिया, कितना रुपया, दस रुपया, ठीक है। अब ये बताओ छह रुपया से दस रुपया मैं बेच रहा हूं तो चार रुपया हमारा क्या है, प्रॉफिट है, ठीक है। तो ये कॉस्ट जो आपका है छह रुपया, ये हो गया आपका फैक्टर कॉस्ट। फैक्टर मतलब ये जो फैक्टर मैंने बनाया है उसका कॉस्टिंग कितना है, छह रुपया है। तो इसको क्या कहेंगे हम लोग, फैक्टर कॉस्ट कहेंगे, ठीक है। अच्छा, ये जो हमने प्राइस पे, जिस प्राइस पे हमने बेच रहा है, हम बेच रहे हैं, उसको हम क्या कहेंगे? उसको कहेंगे हम लोग मार्केट प्राइस। इसको क्या कहेंगे हम लोग? मार्केट प्राइस, ठीक है। अब बीच में एक और कहानी होती है, क्या होती है? कॉस्ट से जब मार्केट प्राइस पे आते हैं, यानी कि एफसी से अगर हम एमपी पे जाएंगे, एफसी का मतलब फैक्टर कॉस्ट, एमपी का मतलब मार्केट प्राइस, जब इससे हम इसमें जाएंगे तो एक काम होता है। क्या काम होता है? ये एनआईटी वाला खेल होता है। एनआईटी का मतलब हो गया नेट इनडायरेक्ट टैक्स। सरकार भी तो हमसे टैक्स लेती है कि नहीं, ये कलम कलम बेचने पे। चलिए, सरकार ने कितना टैक्स लिया? मान लीजिए दो रुपया उसने टैक्स लिया। एक कलम बेचने पे सरकार ने कितना टैक्स लिया? दो रुपया। मान लीजिए उसने कितना टैक्स लिया, तो टैक्स कितना हुआ हमारा? दो रुपया हुआ, ठीक है। तो अब बताइए हमें कितना पड़ रहा है वो? छह और दो आठ रुपया पड़ रहा है, ठीक है। अच्छा, सब्सिडी क्या होता है? देखिएगा आप जब भी देखिए याद रखिएगा, नेट जहां लग गया है, जहां भी नेट लग जाए, मतलब एनईटी नेट लग जाए, वहां माइनस कुछ ना कुछ होता है। तो यहां देखिए नेट यानी कि नेट इनडायरेक्ट टैक्स जो है एनआईटी, उसका मतलब क्या होता है? उसका मतलब होता है इनडायरेक्ट टैक्स माइनस सब्सिडी। अच्छा, इनडायरेक्ट टैक्स हमारा दो रुपया लगा, इनडायरेक्ट क्यों? क्योंकि हम जो जो इसको खरीदेगा वो हमको पेड करेगा, हम किसको पेड करेंगे? सरकार को पेड करेंगे। तो दो रुपया, और सब्सिडी भी कभी कभी वो हमें वापस करती है। मान लीजिए दो रुपया उसने टैक्स लगाया और एक रुपया हमें वापस कर दिया। जैसे आप लोग सुनते होंगे गैस वाला में, गैस में क्या है, हम आठ सौ रुपया का गैस खरीदते हैं और एक सौ रुपया हमें वापस आ गया, तो वो हमारा सब्सिडी। सब्सिडी क्या होता है? गवर्नमेंट से हमें वापस आता है। तो मान लीजिए सब्सिडी अगर जीरो हुआ तो दो ही रुपया टैक्स लगा, अगर वापस आ गया एक रुपया तो एक रुपया टैक्स लगा। तो ये indirect tax minus subsidy equal to क्या होता है? एनआईटी, यानी कि नेट इनडायरेक्ट टैक्स। तो ये नेट इनडायरेक्ट टैक्स जो होता है, फैक्टर कॉस्ट से जब हम मार्केट प्राइस में जाएंगे, कौन छोटा कौन बड़ा ये ध्यान दीजिए। छोटा कौन है? फैक्टर कॉस्ट। बड़ा कौन है? Market price. फैक्टर कॉस्ट आपका छोटा होगा, मार्केट प्राइस आपका बड़ा होगा। तो फैक्टर कॉस्ट से मार्केट प्राइस में जाएंगे तो क्या करना पड़ेगा, प्लस या माइनस? पहले ये बोलिए, प्लस। प्लस किसको करेंगे हम लोग? एनआईटी यानी कि नेट इनडायरेक्ट टैक्स। समझ में आया? और अगर हम मार्केट प्राइस से फैक्टर कॉस्ट में जाएंगे तो क्या होगा? माइनस एनआईटी। समझ में आया? बिल्कुल सही। अब आते हैं हम लोग डोमेस्टिक इनकम और नेशनल इनकम पे। हम आते हैं अभी डोमेस्टिक और नेशनल पे। हम्म, डोमेस्टिक इनकम और नेशनल इनकम पे, ठीक है। डोमेस्टिक का मतलब क्या हुआ और नेशनल का मतलब क्या हुआ, सिंपल भाषा में समझेंगे, ज्यादा इसको टफ नहीं करेंगे। वैसे अगर बोला जाए तो कोई कोई इसमें कमेंट भी कर सकता है, सर पूरा बात आपने बताया नहीं, मैं उतना ही बता रहा हूं जितना आपको लॉन्ग आंसर क्वेश्चन के लिए जरूरी है, ठीक है। पूरा के लिए आपका किताब है ना, पढ़िए उसको। देखिए यहां इसमें आप देखिए ये जो जगह दिए हैं हम इसमें, चलिए यहां देख लेते हैं पहले। डोमेस्टिक का मतलब हमारा घरेलू से लेंगे, ठीक है। घरेलू का मतलब हो गया आपका ये इंडिया के अंदर जितना भी कमाई करेगा कोई भी व्यक्ति वो डोमेस्टिक इनकम कहलाएगा, ठीक है। क्या इंडिया का आदमी बाहर जाके भी कमा रहा है? बिल्कुल कमा रहा है, तो वो क्या कहलाएगा? वो National Income में भी जोड़ा जाएगा कि नहीं? जोड़ा जाएगा। तो जो हम लोग घर के अंदर यानी कि मतलब हमारे इंडिया के अंदर कमा रहे हैं तो वो हमारा क्या कहलाएगा? Domestic income. लेकिन जो बाहर से, जैसे मान लीजिए अरब में बहुत लोग जाके क्या काम करते हैं, काम करते हैं, मिस्र में काम करते हैं, अलग अलग जगह पे काम करते हैं, अमेरिका में काम करते हैं, तो यहां से जो पैसा हमारे पास आएगा वो भी तो हम लोग National Income में जोड़ेंगे। जैसे वो लोग कमाएंगे तो यहाँ पैसा भेजते हैं ना अपने परिवार के पास, फिर उसके बाद यहां से भी पैसा आता है, ठीक है। कुछ पैसा क्या होता है आपका आता भी है और कुछ पैसा क्या होता है जाता भी है। देखिए तो कुछ पैसा आया, कुछ ऐसा भी हो सकता है ना कि ये पैसा यहां पर दूसरे देश में गया भी हो, ठीक है। तो अब दोनों को मिलाकर ही हम क्या बनाएंगे, अपना National Income, ठीक है। तो आने वाला को और जाने वाला को क्या कहते हैं वो समझिए, ठीक है। जो आता है उसको कहते हैं N F I A, N F I A यानी कि net factor income from abroad, ठीक है। और जो जाता है, यहां से जो जा रहा है हमारे अपने देश से बाहर जा रहा है पैसा, उसको कहते हैं एन एफ आई ए, इसको कहते हैं net factor sorry fact factor income from abroad और फैक्टर इनकम, एक मिनट, फीफा कहते हैं, सॉरी इसको क्या कहते हैं, फीफा, यानी कि फैक्टर, थोड़ा आ जाएंगे वहां पे तब समझ में आ जाएगा, यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रहा है, ठीक है। तो चलिए वहां सबसे पहले आ जाते हैं हम लोग। हाँ देखिए यहाँ पे मैंने जो दिया है उसको समझ लेते हैं, उसके बाद आपको आराम से समझ में आ जाएगा कि क्या मैं किसके बारे में कह रहा हूं। देखिए डोमेस्टिक जो है, अच्छा बताइए कौन छोटा होगा कौन बड़ा होगा। डोमेस्टिक क्या होगा आपका, कमी छोटा ही माना जाता है, और नेशनल कभी कभी उल्टा भी पड़ जाता है इसका, लेकिन डोमेस्टिक हम छोटा ही मानेंगे। तो डोमेस्टिक से हम नेशनल पे आएंगे तो जो चीज को जोड़ेंगे वो क्या होता है, N F I A. N F A का ए का मतलब net factor income from abroad. अच्छा जहां नेट लग गया कुछ तो माइनस होगा, तो एन एफ आई ए का मतलब क्या हो गया, FIFA, factor income from abroad, और factor income paid to abroad, मतलब हम लोग जो पेड करते हैं किसको, दूसरे को, ठीक है, हम लोग दूसरे देश को जो पेड करते हैं वो हो गया फीटा के रूप में। हाँ तो ये दोनों का जब माइनस होगा, जैसे मान लीजिए हमने दो करोड़ कमाया और एक करोड़ क्या किया, भेजा भी है, तो इसका मतलब दोनों माइनस करके कितना आएगा, एक करोड़। तो एक करोड़ हमारा क्या कहलाएगा, एन एफ आई ए। क्लियर हुआ? तो इसी को हम लोग क्या जोड़ेंगे, डोमेस्टिक National Income में जोड़ेंगे। तो डोमेस्टिक से जब नेशनल में आएंगे तो प्लस एन एफ आई ए करेंगे, और नेशनल से डोमेस्टिक में जाएंगे तो माइनस एन एफ आई ए करेंगे। आपको याद करने के लिए मैं शॉर्टली बता दूं कि जब भी छोटे से बड़े में जाएंगे तो प्लस, बड़े से छोटे में जाएंगे तो माइनस।
डोमेस्टिक से नेशनल में जाएंगे तो प्लस एनएफआईए, नेशनल से डोमेस्टिक में जाएंगे तो माइनस एनएफआईए। क्लियर? अब अपना थोड़ा सा प्रचार वगैरह कर लेते हैं हम। चलिए, ये फाइल जो आपको देखने को मिल रहा है यहाँ पे, वो फाइल आपको कहाँ देखने को मिलेगा आपका, चलिए वो देख लेते हैं। ये मैं आपको दिखाऊंगा और बता दूंगा कि कहाँ बहुत जगह कंफ्यूजन, बहुत सारे एप्लीकेशन इंस्टॉल तो कर लेते हैं लेकिन उनको कंटेंट मिलता नहीं है, ठीक है। तो पहले इंस्टॉल करके क्या होता है पहले देखिए। पहले हम लोग कहाँ आएंगे, हमारे गूगल प्ले स्टोर पे आएंगे और वहाँ पे सर्च क्या करेंगे हम लोग, EAT Classes. ये देखिए EAT Classes सर्च किया हुआ है। तो चलिए इसको वीडियो को स्टार्ट करते हैं हम लोग। देखिए वहाँ पर मतलब जितना भी आपको मतलब दिखाया जाएगा या जितना भी है आराम से समझ सकते हैं, आराम से कर सकते हैं। चलिए तो स्टार्ट किया जाए इसको। देखिए EAT Classes को हम लोग क्या करेंगे, ये इसको इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के बाद में ओपन करेंगे इसको। ओपन करने के बाद ऐसा आएगा। ऐसा आने के बाद क्या करेंगे फिर इसको यहाँ देखिए आ, ये ओपन हो रहा है, होम पेज खुलेगा। होम पेज खुला, खुलने देते हैं थोड़ा। <clears throat> नीचे देखिए, नीचे के ऑप्शन पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा। होम दिया हुआ है, बैचेस दिया हुआ है, स्टोर दिया हुआ है, चैट्स दिया हुआ है, प्रोफाइल दिया हुआ है, ठीक है। तो चैट का मतलब ये हो गया कि आप क्या करोगे, कुछ भी वहां पे मुझे भेज सकते हो, पूछ सकते हो, मैं आपका जवाब दूंगा, ठीक है। आपका बैचेस ऑफलाइन के लिए है, मैं जो ऑफलाइन क्लास कराता हूं उसके लिए बैचेस है, आपके लिए नहीं है। ऑनलाइन के लिए ये, ये वाला चीज नहीं है। आपका देखिएगा स्टोर जो दिया हुआ है ना, स्टोर पे जाएंगे आप, ठीक है। आपको आपको अगर एप्लीकेशन किसी किसी में स्टोर दिखाई नहीं दे तो आपको क्या समझेंगे, वो पेरेंट वाला में क्लिक कर लिया। तो मुझे इस नंबर पे कॉल कीजिए, मैं आपको बता दूंगा क्या करना है। तो स्टोर दिखेगा, स्टोर में आप नीचे की तरफ आएंगे और हमें खोजना क्या है, बहुत सारा वहां पे दिया हुआ है क्लास 11 का, क्लास 12 का भी। तो जो आप खोजना चाहते हैं वो आप, आप सर्च भी कर सकते हैं, अन्यथा आप नीचे आके व्यू ऑल पे भी क्या कर सकते हैं, क्लिक कर सकते हैं, तो आपको सारा का सारा दिख जाएगा। तो हम लोग किसकी कर रहे हैं क्लास, इकोनॉमिक्स की, पर इसके साथ दूसरा भी एडवर्टीजमेंट हो जा रहा है, तो मेरा तो अच्छा ही है। हिस्ट्री पढ़ा रहे हैं, पॉलिटिकल साइंस पढ़ा रहे हैं, ज्योग्राफी पढ़ा रहे हैं, English पढ़ा रहे हैं, तो सभी सब्जेक्ट दिया हुआ है यहाँ पे। तो हम लोग इस पे क्लिक करेंगे English क्लास 12 पे। और ऊपर में देखिए, सबसे पहले ऊपर में ध्यान दीजिएगा कंटेंट पे, ये वाला जो कंटेंट है ना, ये कंटेंट पे जरूर ध्यान दीजिएगा, ये वाला कंटेंट पे जरूर ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो वो कंटेंट पे ध्यान दे दिए तो उसके बाद अंदर आएंगे, ठीक है। अंदर आएंगे तो आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, कंटेंट पे क्लिक करने के बाद प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको दिख जाएगा वहां पे। उसके बाद देखिए अलग अलग करके पूरा फाइल बनाया हुआ है कि किस तरह से आता है, आ, आता क्या पूरा सब अलग अलग दिया हुआ है आपका चैप्टर वाइज है। इकोनॉमिक्स का मैंने सारा चैप्टर दे दिया है, चौदह नंबर लेसन खोल रहे हैं यहाँ पर, देखिए जो मैं वीडियो बना रहा हूँ वहाँ दिया रहेगा। और ये आपका नोट्स है, जो नोट्स मैंने कहा Hindi medium English medium, देखिए Hindi medium English medium दोनों मीडियम में वहाँ अवेलेबल है, जिसको भी चाहिए वहाँ पर ले सकते हैं, ठीक है। बंगला मीडियम में कोशिश कर रहा हूँ पर हो जाए तो अच्छा है। इसके बाद आ, फिर Live Class भी इसमें होता है। Live Class में जुड़ने के लिए आप मुझे इस नंबर पर कॉल कर लीजिए, ठीक है। अच्छा, इसके बाद आप देखिए ये बाय now यहाँ पर करने के लिए बोल रहा है आपको, कितना का, चार सौ रुपए का है।
कितना महीना नहीं है, ये पूरा साल का खर्चा का है, ठीक है। आ जाते हैं इस पे, ये तो हाँ, ये देखिए चार सौ रुपये जो आपको दिख रहा है वो पूरे साल का है। एक साल आप पढ़ेंगे, live class, video class, notes, online test भी होगा, MCQ वगैरह का टेस्ट भी वहां पे होगा, वो सारा कितना चार सौ रुपया में है। ये दो हज़ार बाईस के लिए है, तेईस चौबीस में बढ़ भी सकता है, तो आप इस कमेंट मत कीजिएगा सर आपने पचास सौ कहा था फिर आप ज़्यादा हो गया, ज़्यादा बाद में ज़्यादा नहीं बढ़ाऊंगा, एक सौ दो सौ रुपये बढ़ जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया, तो हम लोगों ने समझा इसको। अब ये तो मेरा अपना वाला बात हो गया, ये सिलेबस का बात नहीं था, ठीक है। तो अपना भी प्रचार करना पड़ेगा ना, गूगल वाला कहाँ करवाएगा मेरा प्रचार, ये यूट्यूब वाला। चलिए फिर आते हैं अपने बात पे, इसको हटा ही देते हैं, नहीं रहने दीजिए। ओफो, आजकल बड़ा दिक्कत हो रहा है। चलिए इसको साइड कर देते हैं। अब आते हैं हमारा कि मेन टॉपिक पे, यहां से स्टार्ट हो जाता है आपका कहानी। क्या कहानी स्टार्ट होता है? जीडीपी। आपने नाम तो सुना होगा, आप जब भी सुनते होगे कि National Income मतलब जीडीपी कैसा है, ठीक है। तो जीडीपी का मतलब क्या है समझिए। जी का मतलब यहां पर देखिए, जो पहला तीन जो होता है ना, जीडीपी या एनडीपी या जीएनपी, तो पहला क्या होता है, सेकंड क्या होता है, थर्ड क्या होता है, वो समझिए। पहला होता है जो या तो जी होगा नहीं तो एन होगा, या तो ग्रॉस होगा नहीं तो नेट होगा। चलिए हम उधर ला देते हैं इसको, तब समझ में ज्यादा आएगा। या तो क्या होगा, ग्रॉस होगा, या तो क्या होगा, नेट होगा। पहला वाला क्या होगा, या तो ग्रॉस या तो नेट। दूसरा क्या होगा, या तो डोमेस्टिक होगा नहीं तो नेशनल होगा। तीसरा क्या होगा आपका, प्रोडक्ट होगा। चलिए अब इसमें देखते हैं, जीडीपी लिखा हुआ है तो इसका मतलब जी कौन सा है, ग्रॉस, डी कौन सा है, डोमेस्टिक, और पी क्या है आपका, प्रोडक्ट। अच्छा नीचे की तरफ आएंगे, एमपी लिखा हुआ है तो नीचे में दो हो सकता है, या तो फैक्टर कॉस्ट होगा नहीं तो मार्केट प्राइस होगा। तो अब जीडीपी, जीडीपी एट एमपी का मतलब क्या है, ठीक है, मेरे साथ बोलिए, gross domestic product at market price. इसका फुल फॉर्म हो जाएगा gross domestic product at market price, ठीक है। अब एनडीपी एट एमपी देखते हैं, एन का मतलब यहां नेट, डी का मतलब डोमेस्टिक, पी का मतलब प्रोडक्ट, एमपी का मतलब मार्केट प्राइस। तो net domestic product at market price मैं क्यों कह रहा हूं, क्योंकि अब उसको बदलना पड़ेगा। कैसे बदलना पड़ेगा, एक मैं आपको मैथ यहां पे बता रहा हूं, बाद बाकी आप लोग खुद कीजिएगा, नहीं तो फिर लंबा हो जाएगा वीडियो और फिर बोलेंगे सर इतना लंबा हो गया अब मजा नहीं आ रहा है। लेकिन अभी मेन चीज है, आप लोग कर लोगे तो इसमें आपका नंबर बहुत अच्छा आनेगा। चलिए हम चेंज कर रहे हैं, आप भी कीजिए।
क्या चेंज करेंगे हम लोग, जीडीपी को क्या में बदलेंगे हम लोग, NNP at at factor cost, ठीक है। अब एक बात तो आपको ध्यान में रख लीजिए यहाँ पे कि आपका हर चीज को बदलना, National Income बदलने के लिए क्या होता है, National Income का फॉर्मूला होता है एनएनपी एट एफसी, ठीक है। तो हमें मिला क्या है, जीडीपी एट एमपी मिला है, मिला है। हमें बदलना किसमें है, एनएनपी एट एफसी, ठीक है। तो बदलने के लिए क्या करना पड़ेगा, जी जो है ग्रॉस है, ग्रॉस को हमको किसमें बदलना पड़ेगा, नेट पे, एन पे। तो बताइए एन पे बदलने के लिए क्या करना पड़ेगा, ग्रॉस से जब नेट पे आते हैं तो क्या करना पड़ता है, माइनस डेप। याद कीजिए तो माइनस डेप मैंने बताया था ना वहां पे, ग्रॉस से नेट पे आएंगे तो माइनस डेप, मोबाइल वाला, तो माइनस क्या करना पड़ेगा इसमें, डेप करना पड़ेगा, पहला हो गया। दूसरा डोमेस्टिक जो है वो क्या में बदलना पड़ेगा, नेशनल पे, ठीक है। तो डोमेस्टिक को नेशनल में बदलने के लिए क्या करना पड़ता है, प्लस एनएफआईए या माइनस एनएफआईए। यहां देखिए प्लस, ये एनएफआईए नीचे दिया हुआ है, मतलब उसी के आधार पर बदलेगा, तो प्लस होगा ना माइनस होगा, डोमेस्टिक कम होता है नेशनल ज्यादा होता है, तो plus NFIA, plus NFIA हो गया। अच्छा, प्रोडक्ट तो हमारा पी ही रहेगा, यहाँ एफसी में बदलना है हमको, एफसी है तो यहाँ क्या है, मार्केट प्राइस, एमपी दिया है उसको क्या में बदलना है, एफसी में। तो मार्केट प्राइस बड़ा होता है ना फैक्टर कॉस्ट, तो मार्केट प्राइस क्या होता है, बड़ा होता है, फैक्टर कॉस्ट क्या होता है, छोटा होता है। तो मार्केट प्राइस बड़ा है, दिया हुआ है मार्केट प्राइस, छोड़ना किसमें बदलना है, फैक्टर कॉस्ट में, तो माइनस क्या होगा, एन आई टी। अब ये बदल गया किसमें, N N P at F C, N N P at F C. मैं इसको फिर से कर रहा हूं, फिर से देखिए, क्योंकि एक ही बार मैं बताऊंगा, बाद बाकी आप लोग खुद कीजिएगा, और बाद बाकी जो है वो जब मैं नोट्स बनाऊंगा ना उसमें बता दूंगा आपको कि कैसे करना है, ठीक है। हम लोग किस पे जा रहे हैं, एकदम ब्लैंक ले लेते हैं। चलिए हम लोग किसको देखे थे, G D P at MP था हमारा, ये आपको दिया हुआ है, ठीक है। इसको बदलना किसमें है आपको, इसको बदलना है आपको N N P at F C, क्योंकि National Income यही कहलाता है, ठीक है। अब जीडीपी एट एमपी से आपको एनएनपी एट एफसी पे जाना है, तो पहला चीज है कि जी जो है आपका ग्रॉस, उसको क्या में बदलना है, नेट पे। तो ग्रॉस से नेट पे बदलने का फॉर्मूला क्या है आपका, माइनस डेप। तो यहां क्या लिखेंगे, माइनस डेप। फिर से देख लीजिएगा क्यों लिखा गया है। अच्छा, डी से डोमेस्टिक से हमें किसमें जाना है, नेशनल पे, तो डोमेस्टिक कम होता है, नेशनल ज्यादा होता है, तो N F I A plus होगा ना माइनस होगा, तो प्लस होगा, तो हम यहाँ क्या लिखेंगे, प्लस एन एफ आई ए। फिर हम लोग देखेंगे प्रोडक्ट तो प्रोडक्ट ही रहेगा, कुछ नहीं करना इसमें। मार्केट प्राइस को हमको किसमें बदलना है, फैक्टर कॉस्ट। कौन ज्यादा होता है, मार्केट प्राइस या फैक्टर कॉस्ट? पेन वाला याद कीजिए तो मार्केट प्राइस ज्यादा था, तो माइनस ज्यादा होगा, ज्यादा से कम पे आना है तो माइनस तो होगा ही, क्या होगा, माइनस एन आई टी। क्लियर हुआ, ये हमने लिख लिया, ये हमको समझ में आ गया कि इसको क्या कहते हैं हम लोग, National Income क्लियर हुआ। अब उसी तरह से दूसरा भी हम लोग करके देखते हैं, ठीक है, एक और करके देखते हैं, थोड़ा और ज्यादा क्लियर हो जाएगा। तो पहले ले लेते हैं हम लोग कौन सा, यहां देखिए एनडीपी एट एमपी। चलिए एनडीपी एट एमपी हम लोग करते हैं, एनडीपी एट एमपी, अरे एनडीपी एट एमपी हमें क्या मिला है, एनडीपी एट एमपी मिला है। हमें निकालना क्या है, एनएनपी एट एफसी निकालना है, ये National Income है। तो हम निकालेंगे कैसे, देखिए ये पहला वाला एन है, पहला वाला क्या है यहां पर एन, पहला वाला देखिए एन है और पहला वाला इसमें भी क्या है एन है, कोई चेंज नहीं करना है। यहां डोमेस्टिक है, यहां क्या है नेशनल है। जब डोमेस्टिक से नेशनल पे जाएंगे तो क्या करना पड़ेगा, प्लस एनएफआईए। तो यहां क्या लिखेंगे, प्लस एनएफआईए हो गया। अच्छा यहां मार्केट प्राइस है, यहां फैक्टर कॉस्ट है। मार्केट प्राइस से फैक्टर कॉस्ट में जाएंगे तो क्या करना पड़ेगा, पहले तो माइनस करना पड़ेगा क्या, एनआईटी, बस हो गया हमारा। बस इसी चीज को आपको समझना है जब आप एलएक्यू करोगे, ठीक है। तो ये तो हो गया, हम लोग समझ गए। आप थोड़ा और प्रैक्टिस कीजिएगा तो बिल्कुल अच्छे से हो जाएगा, और बाद बाकी जो क्वेश्चन हम समझाने वाले हैं ना तो उसमें बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा आपको। तो देखिए अब आते हैं थोड़ा और चले जाते हैं इसमें कि क्या क्या पढ़ना चाहिए हमें। पढ़ना क्या, पढ़ने वाला जो स्टडी मटेरियल था आपका मोटा मोटी ख़त्म ही हो चुका है। तो इसके बाद आपको जो आएगा क्वेश्चन एंड आंसर LAQ, जितने भी पांच टाइप के क्वेश्चन मैं आपको देने वाला हूं उसका एक झलक दिखा देता हूं मैं, वो देखिएगा। और इसके बाद जो वीडियो आएंगे, पांच और वीडियो आएंगे 2022 के लिए, बाद बाकी और भी दूसरे सब्जेक्ट दूसरा के लिए भी आएगा, ठीक है। तो आप देखिए, देखिए एक एक, एक चीज़ को जानना था यहाँ पे कि देखिए जो हम लोग का जो National Income है, हमारा जो National Income है इंडिया का, वो कौन मतलब निकालता कौन है, तो इंडिया में सीएसओ नाम करके ऑर्गेनाइजेशन है, सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन जो है वो National Income हमारे यहाँ का निकालते हैं। और कितने तरीके से निकाला जाता है, तीन तरीके से, तो वैल्यू एडेड मेथड से, इनकम मेथड से और एक्सपेंडिचर मेथड से। तो value added method, income method और, और किसको सीएसओ निकालता है। और National Income का फॉर्मूला क्या होता है, याद कर लीजिए एकदम, N N P at F C. और हमारा ये टॉपिक, हमारा स्टडी मटेरियल यहाँ क्या होता है, खत्म होता है। 40 मिनट का वीडियो तो बन गया है, लेकिन ये 40 मिनट में आपने पूरा क्लास, पूरा सिलेबस का जो पूरा 14 नंबर लेसन है, आप किताब में देखिए कितना लंबा चौड़ा दिया हुआ है, ये आपने समझ लिया। अब थोड़ा एक झलक आपको दिखाते हैं कि हम क्वेश्चन जो करेंगे वैल्यू एडेड मेथड का ये वाला है, सेकंड हो गया आपको National Income जो इनकम मेथड से निकालेंगे तो ये वाला है, थर्ड आपका हो गया Concept of circular flow of income चौथा नंबर हो गया। उसके बाद आप देखेंगे डिफिकल्टीज ऑफ मेजर इनकम। तो पांच हम लोगों ने क्या करना है, ये पढ़ना है, और पढ़ने के बाद हमारा टोटल क्या हो जाएगा, 2022 के लिए कंप्लीट होगा, लेकिन 23 के लिए अलग होगा, 24 के लिए अलग होगा। तो कहाँ जाएंगे, एप्लीकेशन पे। दिक्कत होता है तो आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं। जुड़ना चाहते हैं Live Class में तो जुड़ सकते हैं। और अगर कोई भी दिक्कत, बहुत सारा एक दिक्कत आती है कि सर पैसा हम कैसे भेजें, पैसा तो हमारे पास है चार सौ रुपया, पर भेजे कैसे, हमारे पास आ, कोई मतलब जरिया नहीं है। तो आप क्या करोगे, मुझे कॉल कीजिए, मैं आपको गूगल पे या फ़ोन पे का नंबर दे दूंगा। आप किसी भी कैफ़े में जाएंगे, जो जहां कंप्यूटर वगैरह होता है वहां कैफ़े में जाइए, आप बोलिए कि सर देखिए मुझे ये चार सौ रुपये यहाँ भेजना है, आप भेज सकते हैं, मुझे कॉल कीजिए, मैं आपका ये एक्टिवेट कर दूंगा आपके मोबाइल पे। मोबाइल तो आपको गवर्नमेंट ने दे ही दिया है। तो आशा करते हैं आपको आ, ये टॉपिक समझ में आ गया होगा। और अगर ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप ज्वाइन कीजिए, मैं आपका वेट कर रहा हूँ। Thank you.